PM Modi ने आज Covaxin की पहली डोज लेकर देश में वैक्सीन पर छिड़ी सियासत पर आज फुल स्टॉप लगा दिया है। एक बार फिर आपको हम ये तस्वीरें दिखाते हैं जब प्रधानमंत्री narendra modi को वैक्सीन दिया गया। केरल और पुडुचेरी की दो नर्सेज जिन्होंने प्रधानमंत्री narendra modi का वैक्सीनेशन किया और 28 दिन बाद दूसरा डोज अब प्रधानमंत्री को लगेगा। लेकिन इस तस्वीर के आज कई मायने हैं, क्योंकि एक तो आम लोगों के बीच आज से वैक्सीन पहुंच रही है, लेकिन उससे पहले प्रधानमंत्री ने आज बड़ा संदेश दिया है वैक्सीनेशन के जरिए और उसके बाद उन्होंने ट्वीट भी किया जिसमें उन्होंने इस बात का जिक्र किया कि सभी लोग वैक्सीन लगवाएं और कोरोना के खिलाफ जंग में हिंदुस्तान के पैर मजबूत करें। Covaxin प्रधानमंत्री ने लिया, अभी दो वैक्सीन देश के पास हैं, कोविशील्ड और Covaxin. तो यहां पर विपक्ष के तमाम नेता जो अब तक ये सवाल उठा रहे थे कि क्यों भारत सरकार के बड़े मंत्री और खुद प्रधानमंत्री अब तक वैक्सीन से बच रहे हैं, तो आज उन सभी सवालों पर फुल स्टॉप इस तस्वीर के बाद लग गया है। हालांकि 60 साल से ऊपर की उम्र के जो लोग हैं, सीनियर सिटीजन्स, उनके लिए आज से वैक्सीनेशन की शुरुआत हो गई है, जिसके लिए सरकारी अस्पतालों और प्राइवेट में नंबर्स तय किए गए हैं। लेकिन इसके साथ ही 45 साल से ज्यादा उम्र के लोग जो गंभीर बीमारियों से जूझ रहे हैं वो भी इस दायरे में आएंगे। लेकिन विश्वास की वैक्सीन इसीलिए बार बार इसे कहा जा रहा है क्योंकि खुद प्रधानमंत्री ने वैक्सीन लगवाने के बाद देशवासियों को यह भरोसा दिया है और विपक्ष के सभी सवालों का जवाब उन्होंने यहां पर दिया है। 28 दिन बाद अब दूसरा डोज, और इसी के साथ अब जैसे जैसे आगे समय बढ़ेगा कई और नेता, मंत्री, सांसद, अन्य राज्यों के मुख्यमंत्रियों की भी तस्वीरें आपको आगे दिखाई दे सकती हैं। आइए सीधे आपको लिए चलते हैं इस वक्त गुड़गांव के मेदांता अस्पताल, जहां पर हमारे संवाददाता आशुतोष मिश्रा मौजूद हैं। आशुतोष, आम लोगों के बीच पहुंची है, उम्मीद की और विश्वास की बात हो रही है। पहले तो मेदांता में आप क्या देख रहे हैं और खबरें इस तरह की आ रही है कि गृहमंत्री को भी वैक्सीनेशन के लिए टीम वहां से निकली है।
बिल्कुल, गृहमंत्री अमित शाह को भी वैक्सीन दी जाएगी। आज ही प्रधानमंत्री ने वैक्सीन लिया और जितने भी शक सूबे थे Bharat Biotech की वैक्सीन को लेकर के, जब प्रधानमंत्री ने वो वैक्सीन ले ली है, वो टीका ले लिया है, तो इससे बड़ा संकेत और संदेश देश को नहीं हो सकता। फिर भी तमाम दर्शकों के लिए जो ये जानना चाहते हैं, प्रक्रिया समझना चाहते हैं, देखिए कुछ इस तरह का रजिस्ट्रेशन वैक्सीन ये इस तरह के ऐप होंगे, वेबसाइट पर जो लिंक होगा, ऐसे ही में आपको मोबाइल नंबर दर्ज करना है, OTP आएगी और आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। लेकिन चूंकि आज पहला दिन है, कई जगहों से रिपोर्ट आ रही है कि लोगों को ये दिक्कतें हो रही हैं, तो हम आपको बता दें उन निजी अस्पतालों को जिन्हें एम्पैनल किया गया है, वहां पर जब आप जाएंगे तो इस तरह की वैक्सीनेशन हेल्प डेस्क दिखाई देंगी। ये मेदांता अस्पताल की तस्वीरें हैं गुरुग्राम की, और आप जो देख रहे हैं कि लोगों का आना शुरू हो चुका है। हम जब तक खड़े हैं, निष्ठा, हम चाहेंगे आप थोड़ा सा आगे और हमें ये जानकारी दें कि अब तक कितने लोग इंक्वायरी करने के लिए आ चुके हैं और किस तरह की तैयारियां यहाँ पर आपने की हैं।
अभी तक अबाउट 18-19 लोग जो है हमारे पास आ चुके हैं सुबह से। वो जानना चाहते हैं वैक्सीनेशन कहाँ होगा, कब होगा, कैसे होगा। तो हमारा जो हेल्प डेस्क है ये लोगों की मदद कर रहा है। These people are helping people, getting them to understand who qualifies, when it will be done, how it will be done, all of that. तो ये इंक्वायरी हेल्प डेस्क है। बाकी वैक्सीनेशन हमारे 14 फ्लोर पे होगा। 14 floor is designated for this purpose only.
और वहां पर ऑब्जर्वेशन रूम भी बनाया गया है कि अगर वैक्सीनेशन के बाद किसी तरह की शिकायतें आती हैं तो उनको लिए एक डेडिकेटेड स्टाफ है।